Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam trend YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं geography टॉप 300 सीरीज़ का पार्ट सिक्स। इसके पहले हम लोगों ने कुल पाँच पार्ट डिस्कस किया है। अगर आपको यह वीडियो देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, geography क्वेश्चन आंसर सीरीज़, और वहाँ पे और भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। इसके अलावा अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इन सभी विषयों के लिए हमारे प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं और फ्री वीडियो क्लासेस देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन हमारा कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विश्वसनीय जानकारी का सबसे प्रमुख स्रोत क्या है। अगर हम लोग बात करें पृथ्वी की आंतरिक संरचना की जानकारी चाहिए हमें, तो इसके लिए सबसे विश्वसनीय जानकारी हमें कहाँ से मिल सकती है? भूकंप विज्ञान से। इसका सीधा सा एग्जाम्पल क्या है, अभी आपको करंट में मैंने एक इंसिडेंट पढ़ाया था जिसमें था कि ऑस्ट्रेलिया के वैज्ञानिकों ने अंटार्कटिका में भूकंपीय तरंगों से टोटेन ग्लेशियर को ढूंढा है। अब ये टोटेन ग्लेशियर किससे मिला हमें? भूकंपीय तरंगों से। तो जाहिर सी बात है ये है कहाँ? पृथ्वी की आंतरिक संरचना की विश्वसनीय जानकारी हमें कहाँ से मिलेगी? भूकंप विज्ञान से। अब ये जो टोटेन ग्लेशियर है ये है कहाँ पे? अंटार्कटिका में है और इसकी चौड़ाई है तीस किलोमीटर। अगर हम लोग बात करें इसकी मोटाई कितनी है, तो इसकी मोटाई है दो किलोमीटर। ऐसा माना जा रहा है कि अगर यह पिघल गया तो समुद्र का जलस्तर कितना बढ़ सकता है? सात मीटर तक बढ़ सकता है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा भूकंपीय तरंगों का मापन निम्नलिखित में से किस यंत्र के द्वारा किया जाता है? तो भूकंपीय तरंगों का मापन किया जाता है सिस्मोग्राफ के द्वारा। ठीक, किसके द्वारा मापा जाता है? सिस्मोग्राफ के द्वारा। अगला हमारा कि भूमध्य रेखीय प्रदेशों में होने वाली वर्षा निम्नलिखित में से किस प्रकार से संबंधित है? तो भूमध्य रेखीय प्रदेशों में संवहनीय वर्षा होती है। वर्षा कुल तीन प्रकार की होती है। पहला तो होता है हमारा संवहनी, जो कि भारत सब जगह होता है। दूसरा होता है पर्वतीय वर्षा एंड तीसरा होता है चक्रवातीय वर्षा। चक्रवाती वर्षा भारत में नहीं होती है। बाकी अगर हम लोग बात करें पर्वतीय वर्षा तो यह भी भारत में होती है और संवहनी भी होती है। बाकी अगर हम लोग चक्रवाती की बात करें तो ये नहीं होता। नेक्स्ट हमारा कि दक्षिण भारत में प्रवाहित होने वाली किस नदी का थाला या फिर जिसे हम लोग जानते हैं कैचमेंट एरिया, मतलब जल संग्रहण एरिया सबसे बड़ा है। हमारे ऑप्शंस के हिसाब से हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, गोदावरी नदी का कैचमेंट एरिया सबसे बड़ा है। अब थोड़ा सा गोदावरी नदी के बारे में जान लेते हैं। देखिए गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? तो महाराष्ट्र में है नासिक, वहाँ के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है गोदावरी नदी। और ये गिरती कहाँ पे है? यह गिरती है बंगाल की खाड़ी में। अगर हम लोग बात करें कि गोदावरी नदी पर कौन सा प्रोजेक्ट है, तो यहाँ पे प्रोजेक्ट है निजाम सागर, कहाँ पे? तेलंगाना में। गोदावरी नदी पर तेलंगाना में निजाम सागर प्रोजेक्ट है। इससे और क्या-क्या क्वेश्चन आते हैं? इससे क्वेश्चन आता है कि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी या फिर दक्षिण की गंगा या फिर वृद्ध गंगा किसे कहते हैं? तो कहते हैं गोदावरी नदी को। दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी वृद्ध गंगा और दक्षिण की गंगा। ऑप्शन नंबर डी है हमारा कावेरी नदी। कावेरी नदी की अगर हम लोग बात करें तो यह ब्रह्मगिरी पहाड़ी कर्नाटक से निकलती है और यह भी कहाँ जाके गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। इस पे कौन सा प्रोजेक्ट है? तो का से हमारा कावेरी हो गया और इस पे है कृष्णराज प्रोजेक्ट। ठीक है, कावेरी नदी जल विवाद किसमें है, किन राज्यों के मध्य है? कई बार आपने सुना होगा कावेरी नदी जल विवाद। तो यह तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और पुदुचेरी, इन चार राज्यों में कावेरी नदी को लेकर के विवाद रहता है हमेशा। बी ऑप्शन हमारा कृष्णा नदी, इसके बारे में भी जान लेते हैं। देखिए कृष्णा नदी का उद्गम है महाराष्ट्र का महाबलेश्वर। ठीक, इस पे कौन सा प्रोजेक्ट है? तो आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट है। कौन सा प्रोजेक्ट है? नागार्जुन सागर प्रोजेक्ट है किस कृष्णा नदी पर। और इसकी सबसे बड़ी सहायक नदी से क्वेश्चन आता है तो कृष्णा की सबसे बड़ी सहायक नदी है तुंगभद्रा। नेक्स्ट हमारा महानदी। पहला ऑप्शन क्या है हमारा? महानदी, जो कि हमारा छत्तीसगढ़ और उड़ीसा की सबसे बड़ी नदी है महानदी। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा कि ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है कहाँ से? तो ब्रह्मपुत्र नदी भारत में प्रवेश करती है अरुणाचल प्रदेश से। ठीक, कहाँ से निकलती है कि इसको भारत में प्रवेश करने की आवश्यकता पड़ती है, ये क्वेश्चन भी आता है। ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है हमारा मानसरोवर झील, तिब्बत चाइना बॉर्डर पे पड़ता है मानसरोवर झील, वहाँ से निकलती है ब्रह्मपुत्र नदी। और अगर हम लोग बात करें तो यह आयतन की दृष्टि से भारत की सबसे बड़ी नदी है। लंबाई की दृष्टि से कौन है? लंबाई की दृष्टि से गंगा है पच्चीस पच्चीस किलोमीटर, और यह है ब्रह्मपुत्र नदी आयतन की दृष्टि से। ठीक, असम में या अरुणाचल प्रदेश में यह नामचा बरवा पर्वत पर दिहांग गार्ज बनाती है। इसके अलावा असम में माजुली द्वीप का निर्माण करती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? विश्व का सबसे बड़ा नदी निर्मित द्वीप। माजुली द्वीप क्या है? विश्व का सबसे बड़ा नदी निर्मित द्वीप, याद रखिएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा कि भारत की पहली लहर ऊर्जा परियोजना निम्न में से किस स्थान पर स्थापित की गई है? तो इसका नाम है विझिनजाम। क्या नाम है इसका? विझिनजाम इसका नाम है। कहाँ पड़ता है? त्रिवेंद्र के पास पड़ता है विझिनजाम। ठीक, नेक्स्ट है हमारा कि विश्व का सबसे गहरा महासागरीय गर्त चैलेंजर गर्त कहाँ पे स्थित है? चैलेंजर गर्त स्थित हमारा उत्तर पश्चिम प्रशांत महासागर में। कहाँ पे स्थित है? उत्तर पश्चिम प्रशांत महासागर में चैलेंजर गर्त स्थित है। अगर हम लोग बात करें कि इसका गर्त का कुल कितने, अगर हम लोग दूरी के मैटर में बात करें कुल कितने मीटर है इसकी गहराई, तो इसकी गहराई है ग्यारह जीरो तैंतीस। कितना है? ग्यारह जीरो तैंतीस मीटर इसकी गहराई है। और इसे हम लोग मेरियाना गर्त के नाम से भी जानते हैं। एक दूसरा गर्त है सुंडा गर्त, जो कि कई बार एग्जाम में आता है कि सुंडा गर्त कहाँ पे स्थित है। सुंडा गर्त है हिंद महासागर में। ठीक, और एक आपने सुना होगा प्यूर्टो रिको, ये कहाँ पे है? तो यह हमारा नॉर्थ अटलांटिक सागर में। ठीक है, उत्तरी अटलांटिक सागर में है प्यूर्टो रिको गर्त। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्न में से कौन सी भाषा बोलचाल में उत्तरी भारतीय मैदानों में प्रयोग नहीं की जाती? तो देखिए घास, खासी की भाषा, ठीक, आपने सुना होगा गारो खासी जयंतिया, ये कहाँ पे इनका प्रयोग किया जाता है? कहाँ पे? मेघालय में है, ठीक। तो ऑब्वियस सी बात है ये लैंग्वेज भी कहाँ पे होगी? ये लैंग्वेज भी होगी मेघालय के आसपास के क्षेत्रों में, ना कि उत्तरी भारतीय मैदानों में इसके प्रयोग होंगे। अगला क्वेश्चन हमारा हवा से है, तो इसमें मैंने आपको एक वीडियो पढ़ाया है, अगर आप जिन लोगों ने पढ़ा होगा वो सही आंसर इसका बता देंगे। देखिए खमसिन हवा मिस्र में बहती है, सिराको इटली में आपको पता है सहारा डेजर्ट से उठता है और इटली में रक्त वर्षा का रीज़न क्या है? सिराको हवा। गिबली हमारा लीबिया में है। चिनूक कहाँ बहता है? चिनूक बहता है यूएसए में, और रॉकी माउंटेन के जो स्लोप है वहाँ पे चिनूक पवन कहाँ? रॉकी माउंटेन के स्लोप्स पे यूएसए में बहता है, ना कि चीन में, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा कि वायुयान उड़ाने की आदर्श दशाएं पाई जाती हैं कहाँ पे? तो वायुयान उड़ाने की आदर्श दशाएं पाई जाती हैं सप्ताप मंडल में, स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती हैं, ठीक। एक क्वेश्चन बनता है कि इसे और कौन सा है, तो इसे ओजोन मंडल कहते हैं, और ओजोन को मापने की इकाई क्या कहते हैं? डॉब्सन कहते हैं। ओजोन मापने की इकाई किसे कहते हैं? डॉब्सन को कहते हैं ओजोन मापने की इकाई। इसके अलावा एक और क्वेश्चन बनता है हमारा समताप मंडल से कि कौन सा ऐसा मंडल है जिसमें ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में वृद्धि होती है? तो समताप मंडल में ही ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में वृद्धि होती है, ठीक। अगला क्वेश्चन हमारा कि सूर्य की सतह का तापक्रम कितना है? देखिए सूर्य की सतह का तापक्रम होता है हमारा 6000 डिग्री सेल्सियस। कितना होता है? 6000। और अगर हम लोग कोर की बात करें तो कोर में तापमान लगभग 15000 डिग्री सेल्सियस से प्लस होता है। सर्वाधिक तापमान कहाँ होता है? सर्वाधिक तापमान होता है कोरोना में, ठीक है, कहाँ पे? कोरोना में। नेक्स्ट है हमारा कि निम्न में से कौन सी वायुमंडलीय परत जिसमें ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होती है? तो मैंने आपको बताया है कि स्ट्रेटोस्फीयर में ऊंचाई के साथ तापमान में वृद्धि होती है, ठीक, कहाँ पे? स्ट्रेटोस्फीयर में। अगला हमारा कि किसे चमत्कारिक फसल के रूप में जाना जाता है? तो चमत्कारिक फसल के रूप में जाना जाता है सोयाबीन को, जिसका उत्पादन भारत में सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? मध्य प्रदेश में होता है। और अगर हम लोग बात करें कि सबसे ज़्यादा प्रोटीन किसमें पाया जाता है, तो सोयाबीन में ही सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। नेक्स्ट हमारा कि भारत में जंगली गधा का प्राकृतिक निवास निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र है? तो कच्छ के रण, जो कि कहाँ पे पड़ता है? गुजरात में। और यहीं पे सरक्रीक नाम का आपको स्थान मिलेगा जहाँ भारत और पाकिस्तान को लेकर के काफ़ी बाउंड्री को लेकर के काफ़ी ज़्यादा विवाद भी रहता है। तो हमारा जंगली गधा कहाँ पे पाया जाएगा? कच्छ के रण में। अगला हमारा कि कार्बन की सर्वाधिक मात्रा होती है, तो कार्बन की सर्वाधिक मात्रा कौन से प्रकार के कोयले में होती है? एंथ्रासाइट कोयले में। कार्बन की सर्वाधिक मात्रा किसमें होगा? एंथ्रासाइट कोयले में होती है कार्बन की सर्वाधिक मात्रा। अगर हम हम लोग बात करें पीट कोयला की, तो पीट सबसे निम्न कोटि का कोयला होता है। और बिटुमिनस की बात करें तो बिटुमिनस सर्वाधिक पाया जाता है, विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला कोयला कौन सा है? बिटुमिनस।
अगला क्वेश्चन हमारा कि कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो अगर हम लोग भारत के सेंस में बात करें तो झारखंड कोयले का सर्वा उत्पाद सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। लेकिन अगर हम लोग विश्व की बात करें तो विश्व में चीन कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य, सबसे बड़ा उत्पादक देश है। ठीक, नेक्स्ट है हमारा स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट स्थलाकृति का निर्माण होता है किसके द्वारा? देखिए geography में क्या होता है कि जो पर्टिकुलर वर्ड्स होते हैं ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे भूमिगत जल द्वारा इन दो स्थलाकृतियों का निर्माण होता है। इसी तरह थाला, जिसे मैंने बताया कैचमेंट एरिया, तो कुछ आपको हिंदी इंग्लिश में मिला करके पढ़ना होगा। इसका निर्माण किसके द्वारा होता है? तो भूमिगत जल द्वारा इसका निर्माण होता है। अगला हमारा कि सूर्य ग्रहण की अवस्था में चंद्रमा, पृथ्वी एवं सूर्य की परस्पर स्थिति क्या होती है? तो चंद्रमा, सूर्य और पृथ्वी की परस्पर स्थिति हमारा क्या होगा? पृथ्वी एवं सूर्य के बीच चंद्रमा होता है जब सूर्य ग्रहण होता है। फिर हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी है? तो कार्बन डाइऑक्साइड। देखिए ग्रीन हाउस गैस क्या होता है, ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती जाएगी। आपको पता है अभी तरह तरह के शोध हो रहे हैं, जिसमें संयुक्त राष्ट्र ने क्या कहा, विश्व मौसम विज्ञान संगठन ने कहा कि साल 2018 पिछले चार चार साल जो चौथा सबसे गर्म साल है। ठीक है, साल 2018 क्या है, चौथा सबसे गर्म साल है। इसमें तापमान करीब एक डिग्री सेल्सियस ज़्यादा था। अभी हम लोगों ने क्या मनाया, तेईस मार्च को मनाया विश्व मौसम विज्ञान दिवस। ठीक, और इसके अलावा यह भी बताया गया कि ग्लोबल वार्मिंग धीरे धीरे बढ़ रही है और अगर कार्बन डाई गैस का उत्सर्जन को कम नहीं किया गया तो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। इससे एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, ग्रेटा थनबर्ग, मैंने कल आपको पढ़ाया था इसके बारे में, उनको नामित किया गया है नोबेल अवार्ड के लिए। क्यों नामित किया गया है? क्योंकि यह मात्र 16 वर्ष की हैं और इन्होंने इन्वायरमेंट को सेव करने के लिए धरना दिया था अपने संसद भवन के सामने। तो इतनी कम उम्र में इन्वायरमेंट को लेकर के इतना ज़्यादा सचेत होना ये काफ़ी अच्छी बात है। तो फिलहाल इन्हें अभी नामित किया गया है, अगर इन्हें अवार्ड नोबेल अवार्ड मिल जाता है तो यह नोबेल अवार्ड पाने वाली सबसे कम उम्र की शख्सियत बन जाएगी। वर्तमान में कौन है? वर्तमान में सत्रह वर्ष की आयु में मिला था मलाला यूसुफजई को। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा, विश्व का सबसे ऊंचा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का सबसे ऊंचा महाद्वीप है अंटार्कटिका। कौन सा है? अंटार्कटिका विश्व का सबसे ऊंचा महाद्वीप है। एक यहाँ पे सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची चोटी है माउंट विंसन। और अभी आपने पढ़ा है कि जो विश्व की पहली दिव्यांग महिला जिन्होंने अंटार्कटिका के माउंट विंसन की चढ़ाई की वो कौन है? अरुणिमा सिन्हा है, जो कि विश्व की पहली दिव्यांग महिला है जिन्होंने अंटार्कटिका के सबसे ऊंची चोटी को फतेह किया। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा कि विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो सबको पता है विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है, प्रशांत महासागर। अगर हम लोग एरिया वाइज बात करें या डेप्थ वाइज, गहराई की बात करें या क्षेत्रफल की, तो दोनों में हमारा जो प्रशांत महासागर है वो नंबर वन पे आता है। एरिया वाइज सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर, उसके बाद है अटलांटिक, फिर है इंडियन एंड फोर्थ पे हमारा क्या है आर्कटिक। और गहराई के मामले में बात करें तो पहले पैसिफिक है, फिर इंडियन है, फिर अटलांटिक है और फिर होता है हमारा आर्कटिक। ठीक, अगला हमारा कि हिंद महासागर का सबसे गहरा गर्त, तो हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया कि हिंद महासागर का सबसे गहरा गर्त है सुंडा गर्त। ठीक, और अगर हम लोग बात करें मेरियाना गर्त, तो यह विश्व का सबसे गहरा गर्त है जो कि कहाँ पे पाया जाता है, मे, मेरियाना गर्त हमारा पाया जाता है प्रशांत महासागर में। टोंगा गर्त की बात करें तो टोंगा गर्त पाया जाता है दक्षिण प्रशांत सागर में। कहाँ पे? दक्षिण प्रशांत सागर में। ठीक है, और क्यूराइल क्या है? क्यूराइल एक जलधारा है। नेक्स्ट हमारा कि डालमेशियन तट निम्नलिखित में से किस देश की विशेषता है? तो यह विशेषता है यूगोस्लाविया की। कहाँ की है? यूगोस्लाविया की विशेषता है। सूर्य के किस भाग का तापमान सबसे अधिक होता है? तो सूर्य के कोरोना का तापमान सबसे अधिक होता है। एंड हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि लिनबिच पर्वत कहाँ पे है? तो यह है पाया जाता है हमारा चंद्रमा पे पाया जाता है लिनबिच पर्वत। तो ये थे हमारे आपके आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। और अगर आपके वीडियो पर ऐड आता है तो ऐड को स्किप मत किया करिए, ऐड को पूरा देखा करिए। Thank you friends, thank you so much.